सो गाइस, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप Mstock डीमेट अकाउंट से फंड को कैसे विड्रॉ करेंगे। फंड विड्रॉ करने का जो प्रोसेस है बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है, आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। साथ ही मैं आपके सामने यहाँ पर मैं फंड को विड्रॉ करके भी दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा दिखेगा, जिससे कि आप लोगों को सही और सटीक जानकारी मिल सके। मेरे केस में यहाँ पर sixty six rupees and forty three पैसे हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे फंड में, और इसे मुझे विड्रॉ करना है। ऐड फंड पर क्लिक करके आप यहाँ पर फंड ऐड कर सकते हैं, लेकिन चूंकि मुझे विड्रॉ करना है तो विड्रॉ करने के लिए सिंपली ये जो आप लोग को थ्री लाइन दिख रहा होगा, सिंपली थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कई सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। इनमें से एक फंड ट्रांसफ़र जो आप लोग को दिख रहा है, सिंपली फंड ट्रांसफ़र पर क्लिक करेंगे। जैसे फंड ट्रांसफ़र पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर सबसे पहले ऐड बैलेंस को लेकर के आ जाएगा, जहाँ पर आप लोग पाँच सौ रुपया, हज़ार रुपया, सौ रुपया आप लोग यहाँ से फंड ऐड कर सकते हैं अपने ट्रेडिंग बैलेंस में, जिसका यूज आप लोग स्टॉक्स में, इंट्राडे में और जगह पर आप लोग प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन चूंकि मुझे यहाँ पर विड्रॉल करना है तो विड्रॉल करना है तो सिंपली विड्रॉ पर क्लिक करेंगे। विड्रॉ पर क्लिक करने के बाद जहां पर पैसा आपका जो है कि मोटू बैंक होगा, यानी कि आपके ट्रेडिंग बैलेंस से आपके खाते में जाएगा, वो खाता यहां पर आ जाएगा। बेसिकली आप लोगों ने ट्रेडिंग अकाउंट को ओपन करते समय जो खाता दिया होगा उसी खाते में जाएगा, ठीक है, वही खाता यहाँ पर आप लोगों का शो करेगा। तो यहाँ पर विड्रॉल कितना करना है, जैसे कि कुछ आप लोगों को जो है कि डिटेल्स आप लोग को ध्यान में रख करके विड्रॉल करना होगा। देखिए नोट्स में लिखा हुआ है withdraw request if initiated on working days, ठीक है, बिफोर नाइन थर्टी पी एम, यानी कि जो है कि नौ नौ बज कर के तीस मिनट से पहले अगर रात में अगर आप लोग विड्रॉल करते हैं तो नेक्स्ट वर्किंग डेज यानी कि दूसरे दिन बारह बजे दोपहर तक पैसा आएगा। यानी कि अगर आप जो है कि नौ साढ़े नौ बजे रात के बाद अगर आप लोग विड्रॉल करते हैं तो दूसरे दिन जो है कि पहले अगर विड्रॉल करते हैं साढ़े नौ बजे के बाद, ठीक है, पहले तो आप लोग का दूसरे दिन बारह बजे दोपहर में पैसा आएगा, ठीक। लेकिन अगर साढ़े नौ और सेकंड में यहाँ पर लिखा हुआ है only clear cash balance will be considered for the processing the fund pay out request, ठीक है, यानी कि जो आपका यहाँ पर बैलेंस शो करेगा, क्लियर जो बैलेंस शो करेगा, यही बैलेंस जो है कि विड्रॉल के लिए जो है कि उपयोगी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर 66 मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ और यहाँ पर देखते हैं कि विड्रॉल होता है कि नहीं। इसके बाद सिंपली विड्रॉ फंड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि विड्रॉ रिक्वेस्ट, ठीक है, सिक्सटी सिक्स रुपीज़ जो है कि ये प्रोसेस हो चुका है, ठीक है। और ये प्रोसेस आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये यहाँ पर रिक्वेस्ट पूरा शो करेगा कि कब ये आएगा मेरे वैलेट में पैसा, कब जो है कि मेरे खाते में पैसा आ जाएगा। यहाँ पर देखिए टाइम अगर मैं बात करूँ तो देखिए twenty four to forty eight hours के अंदर में मेरे खाते में तुरंत आएगा, ठीक है। और तुरंत ये नहीं आता है, ट्वेंटी फोर आवर्स यानी कि चौबीस घंटे के अंदर में या फिर अड़तालीस घंटे के अंदर में मेरे खाते में पैसा ये क्रेडिट हो जाएगा। और खाता कौन सा है, खाता जो मैंने बैंक जो है कि ऐड किया था। तो इस तरीके से जो है कि आप लोग सक्सेसफुली विड्रॉल कर सकते हैं। तो I hope कि आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से हेल्प मिला होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना।